पच्चिम बंगाल जीला अलिपूर दुआर ब्लोक कालचिनी गारोपड़ा ग्राम पंचायत के आंत्रगत बंगाबाडी आउट डिविशन ग्राम में 16 परिवार आदिवासी एवं गरिबी रेखा से नीचे रा रही है बंगाबडी चायबगान में 16 परिवारों में जोपकाट ना मिलने की सिकायत थी बिगत पांस सालों से इस समस्य का खबर पाकर मैं हरिहर नागवन सी यहां आकर उन परिवारों से मिलने के उपरां इस समस्य के बारे में एक इसु वीडियो बनाया आप क्या चाहते हैं सरकास मिलने से कामदाम देने से अच्छा होता रहा जोपकाट नहीं है MG NRGA 2005 के तहट हर ग्रामिन परिवार के जो 18 साल से कौसल सरमिक है उन्हें रोजगार देने का लक्ष्य है ग्रामिन पहले भी मिलकर ग्राम प्रधान को आवेदन दे चुके हैं लेकिन कारवाई कुछ नहीं हुआ कोई यहां रोजगार नहीं है तो घर में बीमार उमार पतनी सब बीमार पढ़ा हुआ मेरा पतनी सब जंगल लिए सागु को दे के आता है खता है बागान का फूल है चाय का फूल फूल सब से लेके खाना खाने परता है कामदाम को यह अच्छी मिल जाए बच्चे लोक लिए रोजगरी तो अच्छी बात है हमारे कालचिनी बुलोग के जो बुलोग लेगल का जो बड़ा ओपीस है इसको हम लोग वीडियो ओफिस बोलते हैं अपने जो बेनेफेसरी जिसका जो पाट नहीं है उसका कॉंप्लेन कि अपना कॉंप्लेन का जमा दिये उसमें वीडियो जो महिला है वो बोली कि मैं तो अभी नहीं आया हूं मुझे अभी तक कि कॉंप्लेन नहीं दिया गया है मैं इसके बारे सोचूंगी देखूंगी इस वीडियो बनाने के उप्रान प्रसासन एवंग अस्थानिया समुदय मिलकर आगवाई की और अभी 26 महिने के बाद उन छे परिवारों में जोपकाड दे दिया गया है और उन्हें एमजी एनार जीये के तहट रोजगार भी दिया जा रहा है समुदय को समस्या से बना इस वीडियो दिखाया गया युवावों को भी वीडियो शेयर किय गया जब मैं वीडियो सूट कर रहा था तब लोगों में विश्वास नहीं था इस पुरानी समस्या में कुछ बदलाव आएगा पर मैंने विश्वास दिलाया कि प्रसाशन आपके मदद के लिए है बस उसके समक्ष आवेदन लेकर जाने किया हो सकता है जब कट कब बन लग दिएदर सत्रम बन लग किसन बन लग पंचेता पिज जा रही बार में अथी वीडियो आपीस चले हरे रहा है फोटो फोटो कर लग जब काम केतना मिल लेक अंतर रहा है अच दिए गर बने काम मिल रहा है और एक नकाम चाहला और और काम चाहा थी इसक आपकर डिमांड के रहा है करी दिमांड नहीं मील है कितना काम लग ज़िए अब पंचायत सदस्या सुरेश महली समुदाई की आगवाई की प्रतेक बार जीपी ओपिस में प्रधान को रिक्वेस्ट किया साथ साथ समस्या से बना वीडियो देख समुदे में जागरुकता आई तीन जनवरी 2016 रात को समुदे ग्राम में समस्या के बारे में चर्चा किया समधान का रास्ता खोजने में मैं समुदे के सदस्या के रूप में उनकी मदद किया साथ ही सोम्रा उराओं को नया जोबकाट बना वो भी काम कर रहा है जोबकाट कितना दिन में बन लग और एक हन जोबकाट पाविक कर बाद में काम धाम किसन मिला थे तो आगे से एक हन सुविदा लागा थे काड़ में सुविदा एक सोख तो और जे समस्या रहे से बदलाओ के सा ना लग दाता हमें हरी हार और पंचायत में सब मिल के वीडियो में जाए रही वो सब के जमा दे लिए हमें कि के कि के के जनकारी दिला तो हरे हमें हरी अर यह के पंचायत में बर में पर दान परदान अपिस और बिडियो वीडियो जमा देला तो उकरबाद के सन का म हो लगे प्रोसेस के सा ना लग दोता है वो कैसे आया बदलाव का प्रोसेस हमारे हिया जो हुआ उसमे हुआ वीडियो फुलुवुएंटायल जो इसका नाम है अरी हर नागवनशी के मारफ़स से इहां को जो समस्या थो तक समस्या को उस उसके बाद हमारे एक्षाइब इनरजियस सेलकार六की सरॉण पहुँचाके। उसके दौरां ही वीडियो मेडम के दौरां ही एक्षा के दौरां करते ही चीकी जो कि काम नहीं हुआएइसकोampa ya उसके लिए मैं तहदिल से उन लोगों को सुकरिया अदा करना चाहता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ बंगबड़ी के जो समस्या थी उसमें आपने क्या किया? बंगबड़ी का जो समस्या था उसमें जो निर्मल मुंडा है उनकी लिए उनको रहनेका घर नहीं ठार, प्लास बहुत ही दरिदरे आवस्ता में था ओंके मुझेद सीकायत के पाल के मुझे का विदियोमेडम के बातुए मैं मतला इकी, उसका का theatre बहुत ही खराब है तो वीडियो मेडम और हम लोग उसके बाद पंचायत मिलके हम लोगों ने उसका जो आर्थी का उसता खराब था उसको सुधार लाने के चेश्टा किये और अभी उनको घर भी मिल गया और उनको गेस भी मिल गया अभी वो बहुत खूस है जोपकाड भी मिल गया अभी वो एकसो दिन का काम भी कर रहा है जो कि पहले उनको साइकिल के साइकिल को बना के वो अपना परिवर निर्वा कर रहा था अभी वो खुशाली जिन्दगी ब्यातित कर रहा है अभी उसको काम मिल रहा हैं अभी उसको काम मिल रहा है आपको कैसा महसुस हो रहा है कि मैं इन दोनों फेमिलियों के लिए कुछ कर पाई, अभी मैं बहुत खुश हो, मैं भी चाहती हूँ कि आगे मेरे बार जो भी परधान आए, वो भी इन दरीद्रों की तरह ही और किसी दरीद्र को मदद करें. इसके साथ साथ जागरुक समुदाई के द्वारा चाओ परिवारों को M.G.N.R.G.A. से नया जोब कार्ड मिला, रोजगार पाकर चाओ परिवारों में 23 लोग इसे लाभान नित हुएं. अभी आपको ये समस्य समाधान हो जाने के बाद आपको कैसा अनुभाव लग रहा है? पंचयत के लिए तो यह बहुत खुशी की बात है जो कोई भी छोटी समस्या हो या बड़ी समस्या हो समाधान होने से इसे बहुत खुशी होती है और यह मुझे बहुत खुशी लग रहा है कि मैं किसी को किसी का काम करवाने में मैं सफल हूँ अच्छा वू सब के बहुत बहुत धनियाबाद को तो कि उसने करो और उसने चालते रहा है का खुशी यहात हो रहे है खुशी तो जब कर बंगलाद खुशी है आही काम मिलगे लग एक तो अर्वीडियो मेडम की भी धनियाबाद दाई चाहन और पंचत की भी धनियाबाद दाई चाहन है जब कर बंगला करो लग धनियाबाद दाई चाहन मैं हरिहर नागवंसी मेरा तरफ से और वीडियो वोलेंटियर की तरफ से बदलाव लाने में मदद करने वाले समस्त मददगार वीडियो एलसी सेरपा प्रधान गारोपडा ग्राम पंचायत लिलामती गवाला एवंग अस्थानिया पंचायत मेंबर सुरेश महली को तहे द दिल से धनेवाद देना चाहता हूं मैं हरिहर नागवंसी पच्छिम बंगाल से इंडिया अनहट के लिए